Hello friends, welcome back to my channel pregnancy care and advice. दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान नौवें महीने के लास्ट में Labour Pain शुरू होते हैं और ये Labour Pain कुछ महिलाओं में तो काफ़ी लंबे समय के लिए होता है, वहीं कुछ महिलाओं में ये कम समय के लिए होता है। और जैसे ही Labour Pain स्टार्ट होते हैं, हर गर्भवती महिला ये चाहती है कि जल्दी से उनके शिशु का जन्म हो जाए, क्योंकि Labour Pain एक असहनीय पीड़ा होती है और ये काफ़ी कष्टप्रद होती है। और जैसे ही आपके बेबी का जन्म हो जाता है, ये Labour Pain समाप्त हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको Labour Pain स्टार्ट होते ही ऐसा क्या करना है जिससे कि आपके शिशु का जन्म बहुत जल्दी हो जाए और आपको Normal Delivery में मदद मिल सके। तो जानने के लिए वीडियो को जरूर देखिए अंत तक बिना स्किप किए। और अगर चैनल पर नए हैं तो मेरे इस channel pregnancy care and advice को सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपसे आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिस न हो और आपकी प्रेगनेंसी एक हेल्दी प्रेगनेंसी बन सके। जैसे ही आपको Labour Pain स्टार्ट होते हैं, आपको तुरंत breathing process शुरू कर देना है। इसके लिए आपको जब Labour Pain शुरू हो जाएंगे उस दौरान आपको सांस बाहर की तरफ छोड़नी है और सांस को ऊपर की तरफ नहीं खींचना है। जिस तरीके से हम फूल से खुशबू सूंघते हैं उस तरीके से आपको सांस नहीं लेनी है। इसका मतलब है कि आपको सांस बहुत तेजी से नहीं लेनी है, बहुत धीरे से आपको सांस लेनी है और तेजी से छोड़नी है। ऐसा करने से आपको बेबी को पुश करने में मदद मिलती है और बेबी का सर इससे जल्दी से नीचे की ओर खिसकने लगता है। और दोस्तों, Normal Delivery के लिए पुश करने का सही तरीका भी यही है। आप हल्के से नाक से सांस लें और मुंह से तेजी से बाहर की तरफ सांस छोड़ें। ऐसा करने से शिशु जन्म जल्दी से होता है और Normal Delivery में आपको आसानी भी होती है। इसके साथ ही साथ पेन भी आपको कम महसूस होता है। तो दोस्तों, ये था एक बहुत ही छोटा सा काम जिसे अगर आप Labour Pain शुरू होने के साथ ही स्टार्ट कर दें तो आसानी से आपकी डिलीवरी भी हो जाएगी और आपको पेन भी कम होगा। इसके साथ ही डिलीवरी में समय भी कम लगेगा। उम्मीद करती हूँ जानकारी आपके लिए यूजफुल होगी और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।